Western wall है, वेस्टर्न वॉल के पीछे जो खाली जगह है वहाँ पे सर्वे किया जाएगा। नीचे जो खंबे हैं, पिलर्स हैं, व्यास जी का तहखाना है, जो जगह आर्टिफिशियल वॉल से बंद है, उन सारी जगहों पे सर्वे करके कोर्ट के सामने रिपोर्ट सबमिट करने।
हम्म एक बड़ी दलील आपके सामने आप लोगों ने ये भी रखी थी कि जो तीन गुंबद हैं, गुंबद के नीचे जो स्ट्रक्चर है वो शिवलिंग होने का दावा भी किया गया था।
जी देखिए, हमने ये कहा है कि जो सेंट्रल डोम है उसके नीचे जो जगह है, आज भी वहाँ पे हॉलो साउंड आ रही है, धप धप की आवाज़ आ रही है, जिसको आर्टिफिशियल वॉल से बंद किया हुआ है, तो वहाँ पे जांच होनी चाहिए। हमारा ऐसा मानना और ऐसा क्लेम है कि वहाँ पे भी आदि विश्वेश्वर का मूल शिवलिंग बरामद होगा और उसकी जाँच की बहुत ज़रूरत है। जी पी आर सर्वे द्वारा उसकी जाँच की जाए। हमने कोर्ट को ये भी कहा था कि ये सारी एक्सरसाइज बिना डैमेज किए, बिना स्ट्रक्चर को डैमेज पहुँचाए हुए की जाए, और वही आदेश आज कोर्ट ने पारित किया।
हम्म इसकी रूपरेखा क्या होगी,
सर क्या क्या कहा है कोर्ट ने?
अब देखिए रूपरेखा क्या होगी ये तो अभी कोर्ट का ऑर्डर जब आ जाएगा अपलोड होके तो और क्लियर हो जाएगा, पर हमने कोर्ट के सामने मूलतः ये मांग की थी कि सुबह आठ से बारह के बीच में ये कार्रवाई की जाए, क्योंकि पहले जब ए एस आई का कमीशन हुआ था, जब सॉरी एडवोकेट कमीशन का सर्वे हुआ था, तब सुबह आठ से बारह का टाइम निर्धारित किया गया था। तो ए एस आई का सर्वे भी सुबह आठ से बारह के बीच में हो, जिसमें किसी की नमाज व्याधित या बाधित नहीं होगी, नमाज होती रहेगी, पर आठ से बारह का ऐसा समय होता है जहाँ पे वो तथाकथित मस्जिद खाली रहती है, तो उस समय इसका सर्वेक्षण किया जाए और वो जो रिपोर्ट है ए एस आई की वो कोर्ट के सामने।
कितना समय लग जाएगा आपके मुताबिक इस सर्वे को पूरा होने में?
देखिए अब ये एक बहुत ही टेक्निकल सर्वे होने वाला है जिसमें पार्टिकल्स लिए जाएंगे, ग्राउंड पेनिट्रेटिंग रेडार लगेगा, बहुत सारी मॉडर्न टेक्निक्स का इस्तेमाल किया जाएगा, जियोलॉजिस्ट आएंगे, अलग अलग साइंटिस्ट आएंगे ए एस आई की परिधि में। तो ये अब ए एस आई को डिसाइड करना उतना कितना समय लगेगा। मैं आपको ये आकलन देना चाहता हूँ, राम मंदिर के टाइम पे जब दो हज़ार दो में ए एस आई का फैसला हुआ था तो ए एस आई की रिपोर्ट दो हज़ार पाँच में आई थी, तीन साल लगे थे, पर वहाँ पे क्षेत्र भी काफ़ी बड़ा था।
हम्म
तो मुझे ऐसा अनुमान है, ये सिर्फ मेरा अनुमान है कि तीन से छः महीने के अंदर ये सर्वे की एक्सरसाइज कंप्लीट हो सकती
किस तरह का सर्वे कराया जाएगा?
सर एक तरफ वहाँ पर वहाँ सुनवाई अभी ऑर्डर पढ़ रहे हैं।
है। ये आर ये आर ये आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया द्वारा साइंटिफिक सर्वेक्षण होगा, जिसकी permission order twenty six rule ten A of C P C में है।
आखिरी सवाल, कैविएट इसमें दाखिल करेंगे आप?
फोन पे विष्णु सर उधर से बात फोन ये आ रहा है
बिल्कुल कैविएट दाखिल करेंगे। अगर मुस्लिम पक्ष इसके खिलाफ हाईकोर्ट या सुप्रीम कोर्ट जाता है तो हम भी कोर्ट के सामने अपनी बात रखेंगे।
सर इंग्लिश में बोल दीजिए।
Vishnu Shankar Jain को आपने सुना, Vishnu Shankar
वहाँ पे
Sir, what
Jain
अभी तो
what is the order?
ये कह रहे थे कि ऑर्डर के खिलाफ अगर
Order पढ़ा जा रहा है, कह रहे हैं वहाँ पे जो लोग हैं।
जी, तो जो मुझे जो मुझे इन्फॉर्मेशन मिली है वो ये है कि जो मेरी एप्लीकेशन है, एप्लीकेशन नंबर तीन सौ सत्ताईस, वो एप्लीकेशन अलाउ हो चुकी है और कोर्ट ने ए एस आई सर्वेक्षण का ऑर्डर कर दिया है।
क्या बोला गया कोर्ट में?
ये ऑपरेटिव पोर्शन है जो कोर्ट ने इस समय पढ़ रहे हैं।
सर इंग्लिश में एक बार बोल दीजिए। What is what is the order that's been passed by in fact you know the Hindu side for by the Varanasi court?
See, the Honorable District Court Varanasi has allowed the A S I survey in the premises in question in settlement plot number nine one three zero. Our application, which is application number three twenty-seven G A, that application has been allowed and the court has directed the A S I to conduct the survey.
Sir, uh, how much time would it take to conduct this particular survey and what would be the techniques that would be used?
See, see, I cannot, I cannot predict the time frame. I cannot predict the time frame, but, uh, but this is a speculation that within three to six months this exercise can be completed.
Uh, and, and what are the techniques that would be used in conducting this particular survey?
See, ground penetrating radar is a technique which will be used. There will be dating exercises which will be used.
Jagannath, Mojo frame दे रखा है, live हो।
There will be excess excavation exercises which will be used.
mojo frame, mojo frame दिया हुआ है, mojo frame check करना।
So these will depend upon the various scientists and geologists which will be part of in the in the body of the A S I, and they will submit a report before the Honorable Court.
Mojo five P N G K five.
तो Vishnu, एक सवाल मेरा है कि आपने जो कथित शिवलिंग था उसको आपने आ, मांग की थी जिस पे रोक
Uh, sir, uh, uh, you know, the G P R would be.
जी
लग गई थी, उसके बाद आपने ये साइंटिफिक सर्वे की मांग पूरे परिसर की की है।
जी
आखिर परिसर की पूरी मांग करने का क्या आ, आपका उद्देश्य है, इससे क्या मिलने वाला
देखिए, परिसर की
जगन्नाथ।
है?
देखिए परिसर की पूरी मांग करने का उद्देश्य ये है कि हमारा ये कहना है, हमारा ये केस है कि जगह को औरंगजेब ने नहीं बनवाया। ये पहले से एक प्री एग्जिस्टिंग हिंदू मंदिर का स्ट्रक्चर था जिसको एक मॉस्क का रूप देने की कोशिश की गई है, उसको कन्वर्ट करने की कोशिश की गई है। तो आज एएसआई मूल रूप से यही बताएगा कोर्ट के सामने कि क्या इसको औरंगजेब के समय बनाया गया था, कि ये स्ट्रक्चर और ये वेस्टर्न वॉल औरंगजेब से पहले की है, पहली बात। दूसरी बात यह है कि जो आज सेंट्रल डोम है उसके नीचे जो हिंदू मंदिर के शिखर हैं वो कितने पुराने हैं। तीसरी बात, जो हिंदू मंदिर के खंबे हैं उस स्ट्रक्चर में, वो स्ट्रक्चर में जो खंबे हैं वो कितने पुराने हैं। व्यास जी का जो तहखाना है, यहाँ पे पूजा हो रही थी, जहाँ पे आर्टिफिशियल wall है, उसके पीछे क्या है।
Sir, so now.